सरकार से कि सरकार जो इनकम टैक्स का स्लैब है उसको इंक्रीज करके 0 to 5 lakh तक नील करे और 7.5 लाख टू 10 लाख तक 10% करे और 10 to 15 lakh तक 20% करे और उसके एवं 30% का स्लैब करे, ताकि टैक्स इविजन ना हो पाए और सही से लोग टैक्स का कंप्यूटेशन कर पाएंगे।
महंगाई जो लगातार बढ़ती जा रही है उस पर कंट्रोल होना चाहिए। खास तौर से जो हम महिलाएं फेस करती हैं, गैस के दाम में लगातार इजाफा हो रहा है, बढ़ती जा रही है, तो गैस के दाम में कंट्रोल हो और राशन का सामान, सब्जियां महंगी होती जा रही है लगातार, जिससे कि हम लोगों को बहुत परेशानी हो रही है।
गवर्नमेंट से हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि पहले ज्वेलरी ट्रेड में हम लोग का 1% वैट लगती थी, अभी जीएसटी हम लोग की 3% पर आ गई है। इससे थोड़ा सा प्रभाव तो व्यापार को पड़ा ही है। हम गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट करना चाह रहे हैं कि जीएसटी पर कुछ उनसे संशोधित करें हमारे व्यापार के लिए, क्योंकि जीएसटी लगने के बाद हम लोग का व्यापार बहुत ही नीचे स्तर पर आ गया है।
कि टैक्स एक ही प्रकार का टैक्स होना चाहिए, दो प्रकार का टैक्स अभी रेडीमेड पर है, 5% है और 12% है, वो एक ही होना चाहिए।
जो इनकम टैक्स का जो स्लैब है उसको इतना लचीला बना देना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक इनकम टैक्स के दायरे में आए और वो उसको इनकम टैक्स पे करने में कोई परेशानी भी ना हो और सरकार को ज़्यादा से ज़्यादा राजस्व की प्राप्ति हो।
कि जहानाबाद स्टेशन को सबसे पहले मॉडल स्टेशन के रूप में विकसित करें और साथ ही साथ जहानाबाद से लंबी दूरी के लिए यहाँ से ट्रेन चलाने का काम करें कि जिन लोगों को यहाँ से गया और पटना जाकर के ट्रेन पकड़ना होता है वह सुविधा जहानाबाद के अंदर से ही मिल जाए।
हम लोग इस बजट से चाहते हैं कि किसान का जो मूलभूत समस्या है सिंचाई, उसका खेत तक पानी पहुंचे और खाद बीज का जो सुलभ व्यवस्था है जो आसानी से मिल सके, वो जल्द से जल्द जो है उसको प्राप्त हो सके, ताकि उसका समय पर खेती हो और वो खेती का उपज को अपना बढ़ावा दे सके।
तो हम लोग चाहते हैं कि हम लोग शिक्षक होने के नाते शिक्षा पर खर्च करें सरकार, और शिक्षा पर खर्च करने का मतलब पहले शिक्षक की बहाली करे।
उम्मीदें हैं कि सरकार कर राहत में स्लैब में सुधार दे, 4.5 से 5 लाख तक आम लोगों की कर होती है, इसमें वो सुधार दे दे, 4.5 से 5 लाख तक इनकम टैक्स मुक्त कर दे और जिससे आम लोगों को, मध्यम वर्गीय कर्मचारी को इनको राहत मिलेगी।
जीएसटी रिटर्न भरने में हम व्यापारियों को परेशानी हो रही है, इसका सरलीकरण किया जाना चाहिए। एयरपोर्ट, 4 लेन सड़क, उद्योग, फूड प्रोसेसिंग प्लांट, इसके उद्योग आदि को बढ़ावा मिलना चाहिए, जिससे कि भागलपुर के विकास हो, व्यापार का विकास हो।
महंगाई इस कदर बढ़ गई है कि हम गृहिणियों को सोचने का विषय बन गया है।
गैस, आटा, सब्जियां की दरों में इतना चढ़ाव हुआ है कि अब हमें सरकार से यह अपील है कि वो इनकी दरों में कुछ हमें राहत दे।
शिक्षा पर, रोजगार पर और महिलाओं की सुरक्षा पर ध्यान दें, ताकि शिक्षा जो महिलाओं, गरीब लड़कियां हैं और मेधावी छात्र हैं, उस पर स्कॉलरशिप की सुविधा होनी चाहिए, उन्हें देनी चाहिए ताकि जो है उच्च शिक्षा हासिल करे। और दूसरी मुद्दा जो है बहुत जोर से है, बहुत बड़ी मुद्दा है महिलाओं की सुरक्षा।